नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजारों की चाल के अंदर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश शेट्टी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहाँ पर कम्युनिटी बाजार का अपडेट। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार क्या का, कैसा कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, किस कृषि फसल के अंदर कितनी money तेजी बनती नजर आ रही है और साल के अंत तक और 2022 की शुरुआत में वो कौन सी कृषि फसलें होंगी जिनके अंदर अच्छा मुनाफा कमा के चला जा सकता है। टॉप कमोडिटीज जानने की ये भी कोशिश करेंगे। सबसे पहले शुरुआत करें हम यहाँ पे कैस्टर सीड से। तो कैस्टर सीड का जो वायदा बाजार है वो हमने पैंसठ सौ के घरों में इस वक्त कारोबार करते देख रहे हैं। कैस्टर सीड का वायदा बाजार पैंसठ सौ के ऊपर नहीं उठ पा रहा है। हालांकि बीते कुछ ट्रेडिंग सेशंस पहले हमने कैस्टर सीड का वायदा बाजार छियासठ सौ पर कारोबार करते देखा था और सड़सठ सौ का भी एक लेवल कहीं ना कहीं टच करता नजर आया था, लेकिन फिर वहां से एक प्रॉफिट बुकिंग बनती नजर आई जिसकी वजह से कैस्टर की कीमतें एक बार फिर से पैंसठ सौ के लेवल पर आके स्टक हो गई हैं। लेकिन ओवरऑल रुझान कैस्टर सीड की कीमतों में तेजी का ही है। हमने पिछले छह से आठ महीनों में कैस्टर सीड की कीमतों में अच्छी तेजी आती हुई देखी है। आपको बता दें कि एनसीडीएक्स पर कैस्टर की जो कीमतें हैं वो चौंसठ सौ के ऊपर लाभी भी लगातार बनी हुई हैं और पिछले एक महीने में कैस्टर ने लगभग साढ़े पाँच फीसदी का अच्छा रिटर्न दिया है। और बात करें जनवरी 2021 से, यानी कि साल 2021 के शुरुआत से और अब तक, तो अब तक कैस्टर सीड की कीमतों ने लगभग पैंतालीस फीसद से ज़्यादा का उछाल दिया है और हमने इसकी जो बुआई है उसमें भी लगातार पिछले दो सालों से एक कमी आते हुए देखी है। और आपको बता दें कि पिछली बार हमने चाइना को भारतीय कैस्टर oil की काफ़ी अच्छी खरीदारी करते देखा था, जिसकी वजह से कैस्टर की कीमतों में काफ़ी शानदार तेजी बनती नजर आई थी और वहीं से जो कैस्टर की जो वायदा बाजार है उसमें एक तेजी पिकअप होती नजर आई थी, एक अच्छी बढ़ोतरी बनती नजर आई थी जो कि अभी तक जारी है। लेकिन जो चाइना जिस हिसाब से एग्रेसिवली बाइंग कर रहा था, अभी भी चाइना की तरफ से डिमांड है, लेकिन पोस्ट कोविड यानी कि कोविड की जो फर्स्ट वेव आई थी उसके बाद से भारत और चाइना के जो रिलेशंस हैं वो ठीक देखने को नहीं मिले हैं, साइडवेज ही रहे हैं ज़्यादातर, और जो व्यापार है वो भी इतना देखने को नहीं मिला है दोनों देशों के अंदर, जिसकी वजह से चाइना की चाइना की कैस्टर oil की डिमांड होने के बावजूद भी चाइना को एक्सपोर्ट नहीं किया जा रहा है। लेकिन घरेलू स्तर पर बात करें तो घरेलू स्तर पर कैस्टर की जो डिमांड है अब वो धीरे-धीरे निकलनी शुरू होगी और धीरे-धीरे इसकी डिमांड में सुधार होता हुआ नजर आएगा, जिसकी वजह से कैस्टर की कीमतों में एक हल्की-फुल्की तेजी निकल के सामने आ सकती है। आपको बता दें कि बाजार के जानकार केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक जो इमीडिएट टारगेट रहेगा कैस्टर का वो छियासठ सौ चालीस का रहेगा और छियासठ सौ पचास तक। और लंबी अवधि की बात करें तो लंबी अवधि में कैस्टर की कीमतें कहीं ना कहीं अड़सठ सौ पचास से लेकर सात हज़ार तक का भी लेवल दिखलाती नजर आ सकती हैं। तो ओवरऑल रुझान कैस्टर सीड की कीमतों में तेजी का ही रहेगा। बात करें यहाँ से अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल का दिसंबर वायदा देख रहे हैं हम पच्चीस सौ चौबीस पर कारोबार करता नजर आ रहा है आधे फीसदी की तेजी के साथ। तो बिनौला खल में भी हमने काफ़ी सीमित दायरे में कारोबार देखा, हालांकि पिछले कुछ महीनों में कीमतें और गिरती हुई नजर आई थी, लेकिन वहां से सस्टेनेबिलिटी देखने को मिली और फिर से भी आप बिनौला खल पच्चीस सौ के घरों में कारोबार करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि जनवरी से अब तक बिनौला खल में लगभग साढ़े छब्बीस फीसदी का रिटर्न देखने को मिल चुका है, जो कि काफ़ी बेहतरीन रिटर्न है। और जो एक्सपर्ट्स हैं वो यही बता रहे हैं कि बिनौला खल इस बार कमोडिटी का राजा साबित हो सकता है। दो हज़ार बाईस में बिनौला खल काफ़ी शानदार रिटर्न देता नजर आ सकता है। हमारे जो एक्सपर्ट हैं केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया, उनके मुताबिक साल दो हज़ार बाईस में जो डेयरी सेक्टर है, यानी कि जो उद्योग, डेयरी उद्योग है, उस सेक्टर से वहाँ से बिनौला खल की जो डिमांड है वो निकल के सामने आ सकती है और जो प्रतिदिन डिमांड रहेगी वो नौ से दस परसेंट की रहेगी। तो यानी कि डिमांड बढ़ने से इसकी जो कीमतें हैं इन पर एक असर पड़ सकता है और जो कॉटन की भी जो डिमांड है टेक्सटाइल इंडस्ट्री से वो भी अच्छी देखने को मिल रही है और आपूर्ति कम है कपास की, जिसकी वजह से बिनौला खल की कीमतों में अच्छी तेजी निकल के सामने आ सकती है। आपको बता दें कि अजय केडिया के मुताबिक बिनौला खल में जो पच्चीस सौ का जो लेवल अभी हाल फिलहाल में देखने को मिल रहा है वो काफ़ी अच्छा लेवल है, बड़े अवधि में, लंबी अवधि में बड़े लक्ष्य को हासिल करने का। अजय केडिया के मुताबिक बिनौला खल मार्च अप्रैल दो हज़ार बाईस यानी कि मार्च दो हज़ार बाईस और अप्रैल दो हज़ार बाईस, इन लगभग पाँच से छः महीनों के अंदर बिनौला खल चार हज़ार तक का भी जो लेवल है वो अचीव करता नज़र आ सकता है। तो यानी कि इंडस्ट्रियल डिमांड भी ठीक ठाक रहेगी और घरेलू डिमांड भी ठीक ठाक निकलती रहेगी, जिसकी वजह से बिनौला खल की जो कीमतें हैं वो अच्छा रिटर्न देती नज़र आ सकती हैं। तो ओवरऑल रुझान बिनौला खल में तेजी का ही रहेगा। वहीं साल दो हज़ार इक्कीस के अंत तक यानी दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक बिनौला खल में अट्ठाईस सौ पचास से लेकर उनतीस सौ तक की भी लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। तो बिनौला खल में ओवरऑल रुझान अभी हाल फिलहाल में तेजी का ही देखने को मिलता रहेगा। बिनौला खल की जो डिमांड है वो दिसंबर में इतनी देखने को नहीं मिलेगी जितनी साल दो हज़ार बाईस में मार्च अप्रैल तक देखने को मिलेगी। तो नए साल में बिनौला खल में काफ़ी अच्छे लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है कि वायदा के साथ साथ फिजिकल मार्केट में भी बिनौला की जो कीमतें हैं उनमें एक अच्छी बढ़त देखने को मिले, क्योंकि डेयरी उद्योग से अगर मांग निकलेगी तो फिजिकल मार्केट पे भी इसका कहीं ना कहीं असर पड़ता नजर आएगा और व्यापारियों को भी बिनौला खल के काफ़ी शानदार दाम मिलते नजर आ सकते हैं। इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर मसालों की, तो मसालों में हम देख रहे हैं कि धनिया का दिसंबर वायदा चौरासी सौ चौबीस पर कारोबार कर रहा है, लगभग डेढ़ फीसदी की तेजी के साथ। आज हमने धनिया की कीमतों को काफ़ी शानदार तेजी के साथ कारोबार करते देखा है। धनिया पिछले कुछ इस कारोबारी सप्ताह से 8000 के ऊपर की क्लोजिंग दे रहा है और 8000 पर ही कारोबार करता नजर आ रहा है। बयासी सौ तक का भी लेवल धनिया की कीमतों में देखने को नहीं मिला है, लेकिन आज अचानक से धनिया की कीमतों में तेजी देखने को मिली है। आपको बता दें कि धनिया का जो कैरी ओवर स्टॉक है पिछले लगभग दो सालों से कम होता हुआ नजर आ रहा है और धनिया भी उन कमोडिटीज़ में शामिल हो सकता है जिनमें आगे जाके तेजी देखने को मिल सकती है साल 2022 के शुरुआत में। मसालों में 2022 में एक अच्छा लेवल देखने को मिल सकता है। धनिया की बात करें तो धनिया भी उसी श्रेणी में जाता हुआ नज़र आ सकता है। बात करें यहाँ से अगर जीरे की, तो जीरा आज हमने दिसंबर वायदा 16,000 के पार जाते हुए देखा है। जीरे की कीमतों में काफ़ी अच्छी तेज़ी बनती नज़र आई है। आपको बता दें कि जनवरी से अब तक हमने जीरे में जो तेज़ी देखी है वो लगभग 20% की तेज़ी देखी है और लगभग पिछले दो सालों से जीरे का जो कैरी ओवर स्टॉक है वो भी कम ही देखने को मिल रहा है। और हमने जीरे को साढ़े तेरह हज़ार से लेकर साढ़े पंद्रह हज़ार तक की रेंज में अब तक कारोबार करते देखा। हालाँकि आज एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला है सोलह हज़ार के लेवल का, लेकिन यहाँ पे सस्टेनेबिलिटी भी देखने को देखनी मिलनी ज़रूरी है। अगर कीमतें सस्टेन होती हैं तो अजय केडिया के मुताबिक जीरे की कीमतें दिसंबर 2021 तक 16,200 से 16,300 तक जाती नज़र आ सकती हैं। और बात करें अगर साल 2022 की तो जनवरी और फरवरी, जनवरी 2022 और फरवरी 2022 जीरे की कीमतों के लिए काफ़ी अच्छा साबित होती हुई नज़र आ सकती हैं। जनवरी का महीना, जनवरी 2022 का महीना और फरवरी 2022 का महीना जीरे की कीमतों के लिए काफ़ी अच्छा साबित होते हुए नजर आ सकते हैं। अजय केडिया के मुताबिक दिसंबर के मध्य तक, यानी कि मान के चलिए कि 20 दिसंबर के बाद से और फरवरी के एंड होने से पहले तब तक जीरे की जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो काफ़ी तेज रहेगी, काफ़ी अच्छी रहेगी। और इस दौरान अजय केडिया के मुताबिक जीरे की जो कीमतें होंगी वो लगभग 21,000 का भी लेवल टच करती हुई नज़र आ सकती हैं। तो ओवरऑल रुझान भी जीरे में जो है वो तेजी का ही रहेगा। साल 2022 में जीरा काफ़ी अच्छा शानदार रिटर्न देता हुआ नज़र आ सकता है। तो धनिया, हल्दी और जीरा तीनों ही मसालों में अच्छा रुझान देखने को मिलता रहेगा। हल्दी भी ठीक-ठाक लेवल्स पर कारोबार करती नजर आएगी, लेकिन हल्दी में धनिए और जीरे के मुकाबले कम थोड़ी तेजी देखने को मिलेगी। आपको बता दें कि हल्दी 7000 से लेकर छिहत्तर सौ पचास तक का लेवल दिखाती नजर आ सकती है। दरअसल हल्दी की जो बुआई या कैरी ओवर स्टॉक है दोनों ही अच्छे हैं, जिसकी वजह से हल्दी की जो कीमतें हैं एक सीमित दायरे में कारोबार करती नजर आई हैं। और हल्दी की जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो जारी है, लेकिन इतनी नहीं है कि हल्दी में काफ़ी शानदार तेजी बनती नजर आए। तो हल्दी की कीमतों में अगर तेजी आ पाएगी तो वो अच्छी एक्सपोर्ट डिमांड से ही आ सकती है, अभी ऐसा हाल फिलहाल में हमारे एक्सपर्ट का मानना है।
आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ से ग्वार की। तो ग्वार गम का दिसंबर वादा देख रहे हैं बारह हज़ार तीन सौ दो पर कारोबार कर रहा है आधे फीसदी की करेक्शन के साथ, और ग्वार सीड का दिसंबर वादा पैंसठ सौ के घरों में कारोबार कर रहा है लाल निशान पर। देख रहे हैं कि ग्वार सीड, ग्वार गम और ग्वार सीड की जो करेक्शन है वो आज भी हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन कहीं ना कहीं अब और ज़्यादा एक्सटेंड होती हुई नज़र आ रही है। तो बीच में हवा चली थी ग्वार को लेकर कि ग्वार के अच्छे दिन आए, हालांकि हमने ग्वार की कीमतों में काफ़ी शानदार तेजी आती देखी है। ग्वार के जो लेवल्स हैं तेरह हज़ार के पार भी जाते हुए नजर आए थे, लेकिन कुछ तेजी व्यापारियों द्वारा बनाई गई थी और कुछ तेजी इंडस्ट्रियल डिमांड की थी। तो दोनों ही तेजी के चलते ग्वार की कीमतों में तेजी देखने को मिली है और अभी भी वही दोनों वही दोनों फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों में अभी शानदार तेजी बनती नजर आई थी, लेकिन अब वहां से ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली भी बनती नजर आ रही है। अभी कुछ एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि ग्वार में अभी कुछ रुक जाना चाहिए, साल 2022 तक की होल्ड कर लें, रुक जाएं कि साल 2022 देख लें कि शुरुआत में साल 2022 के स्टार्टिंग डेज में ग्वार की जो डिमांड है कैसी है, बाजार कैसा है, और तभी उसके बाद अपना डिसीजंस लें। और कुछ व्यापारियों का ये भी कहना है कि ग्वार अभी फिजिकल में और तेज होता हुआ नजर आ सकता है, ग्वार की इंडस्ट्रियल डिमांड निकल के सामने आ सकती है। आ, इंडस्ट्रियल डिमांड ग्वार की है, लेकिन ग्वार के साथ साथ ये भी हमें देखना है, इसको भी नहीं भूलना है कि ग्वार के ऑल्टरनेटिव्स भी markets में मौजूद हैं जो कि ग्वार से कम रेट्स पर मौजूद हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो फैक्टर है ग्वार की कीमतों में नरमी वाला बनता नजर आता है, लेकिन अब ये साल 2022 ही बताएगा कि ग्वार का बाजार कैसा रह सकता है, क्या ग्वार में अभी और तेजी देखने को मिलेगी या नहीं देखने को मिलेगी, ये देखने वाली बात होगी। हालांकि अगर crude के प्राइसेस तेज रहते हैं तो ग्वार की कीमतों में तेजी बनती नजर आ सकती है और अगर इंडस्ट्रियल डिमांड और पिकअप होती है तो ही ग्वार की कीमतों में तेजी बनती नजर आएगी। लेकिन ज़्यादातर एक्सपर्ट्स अभी ग्वार में तेजी ही बता रहे हैं कि ग्वार में एक बार फिर से जो तेरह हज़ार वाले टारगेट जो लेवल्स हैं वो एक बार फिर से देखने को मिल सकते हैं। बात करें यहाँ से अगर अब सोयाबीन की, तो सोयाबीन का दिसंबर वादा देख रहे हैं पचपन सौ पचपन पर कारोबार करती नजर आ रही है और छप्पन सौ हाई लगा चुकी है। आपको बता दें कि विदेशों में सोयाबीन के जो दाम है उनमें तेजी देखने को मिली है। अमेरिका में उत्पादन घटने का अनुमान है सोयाबीन का, वहीं भारत में बढ़ने का अनुमान लगाया गया है। सोपा के जो आंकड़े निकल के सामने आए थे उनमें ये निकल के सामने आया था कि सोपा के सर्वे में ये सामने आया था कि इस बार भारत में सोयाबीन का जो उत्पादन है पिछले साल के मुकाबले लगभग चौदह फीसदी ज़्यादा रह सकता है, एक सौ उन्नीस लाख टन देखने को मिल सकता है, जिसकी वजह से सोयाबीन की कीमतों में हमने हल्की नरमी आती देखी थी। एक्सपर्ट्स भी यही बता रहे हैं कि इस बार सोइंग अच्छी हुई है, बुआई अच्छी हुई है, लेकिन किसान इस बात से इनकार करें कि इस बार बुआई इतनी देखने को नहीं मिल सकती है क्योंकि सोयाबीन की बुआई के समय सोयाबीन का बीज उपलब्ध ही नहीं था, इतना उपलब्ध नहीं था कि इतने आंकड़े आ जाएं। अगर तेज आ, तेजी होती भी है तो इतनी तेजी नहीं हो सकती कि पिछले साल से ज़्यादा हो जाए। लेकिन अब जैसे जैसे आंकड़े आते रहेंगे तो ये जो पिक्चर है सोयाबीन की और ज़्यादा क्लियर होती रहेगी प्रोडक्शन की। लेकिन देखने वाली बात यह भी है कि इस बार फसलें, सोयाबीन की जो फसलें हैं वो भारी बारिश के चलते बड़े पैमाने पर खराब भी होती हुई नजर आई हैं। किसानों के पूरे पूरे खेत सोयाबीन के जो थे वो भी बर्बाद होते नजर आए हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं इसका जो इम्पैक्ट है सोयाबीन के प्रोडक्शन पर यानी कि उत्पादन पर पड़ता नजर आ सकता है। लेकिन अब जो किसान है, जो किसान छोटे-मोटे किसान थे, जो सक्षम किसान नहीं थे कि वो अपनी सोयाबीन रोक लें, क्योंकि उन्हें अगली बुआई के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है, अगली फसल की बुआई के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी सोयाबीन कम दामों पर बेच दी है। तो वो किसान तो बेच चुके हैं अपनी सोयाबीन, लेकिन कुछ सक्षम किसान अभी बाकी हैं जिन्होंने अभी सोयाबीन को होल्ड करके चलना शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि सोयाबीन नीचे में सत्रह सौ रुपये क्विंटल तक बिकती नजर आई है, जबकि जो MSP है वो इससे कई ज़्यादा है। इसकी अगर डबल भी करें तब भी वो MSP के बराबर नहीं बैठता है। सत्रह सौ का डबल यानी कि चौंतीस सौ भी MSP के बराबर नहीं बैठता है। तो किसान, किसानों ने अब रणनीति अपना ली है कि वो अपनी सोयाबीन जो है वो होल्ड करके चलेंगे। अराइवल प्रेशर अभी भी मंडियों में है, लेकिन ज़्यादातर किसान अब स्टॉक करके रख रहे हैं कि उनको उम्मीद है कि मार्च, अप्रैल या अगस्त 2022 तक सोयाबीन के दाम कुछ सुधरते नजर आ सकते हैं। वहीं कुछ एक्सपर्ट्स का ये भी मानना है कि 2022 में वायदा बाजारों में भी सोयाबीन की जो कीमतें हैं कुछ सुधरती नज़र आ सकती हैं और ऊपर में 6000 तक जाती नज़र आ सकती हैं। तो अगर किसान सोयाबीन अपनी रोक लेते हैं, जो सक्षम किसान है सोयाबीन रोक सकते हैं, तो बेहतर यही रहेगा कि वो अपनी सोयाबीन रोक लें अगर उनको अच्छे दाम चाहिए, क्योंकि पहले वाली तेज़ी तो देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि सोया खली का भी आयात सरकार ने कर लिया है, सोयाबीन खली का आयात भी हो रहा है। तो पहले वाली तेज़ी जो देखने को मिली थी कि दस हज़ार, ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार तक दाम गए थे, वो तो देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन इसके आधे दाम देखने को मिल सकते हैं। और जो सोयाबीन के जो दाम अब फिजिकल मंडियों यानी कि हाजिर बाज़ार में कुछ थोड़े बहुत हल्के फुल्के सुधरते नज़र आए हैं, तो वो किसानों की ही वजह से सुधरते नज़र आए हैं, इसमें किसी दूसरे का कोई रोल नहीं है, क्योंकि किसानों ने जो अब सोयाबीन होल्ड करी है उसी की वजह से अब सोयाबीन के जो दाम है कुछ सुधरते नज़र आ रहे हैं। ऐसा कोई फैक्टर नहीं है अभी हाल फिलहाल में किसानों के अलावा जो सोयाबीन में तेजी का बनता नजर आ रहा हो। अगर किसान अपनी सोयाबीन होल्ड ना करें, लगातार बेचते रहें, तो सोयाबीन के जो दाम है वो और ज़्यादा गिरते ही नजर आएंगे। तो आशा करते हैं आपको हमें जानकारी अच्छी लगी होगी। फिलहाल बाजारों की चाल में अभी के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।